जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है Samadhan study यूट्यूब चैनल में। काफ़ी बच्चे जो है कमेंट्स कर रहे हैं कि सर कट ऑफ कम रहा 20-30, ये इतिहास का मान के लीजिए सबसे लोएस्ट कट ऑफ रहा है DAHET की हिस्ट्री में, क्योंकि इतना कम कट ऑफ अभी तक नहीं रहा है। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि आप लोग फ्रंट पेज पर ही देख रहे हैं कि इसका कट ऑफ के लिए ये वीडियो है। अलॉटमेंट लेटर आ चुका है। अलॉटमेंट लेटर में जिन जिन साथियों का नाम आया कॉन्ग्रेचुलेसन गाइस। और मैं आपको अलॉटमेंट लेटर का एक दूसरा वीडियो भी प्रोवाइड करूंगा, बट जो ये कट ऑफ वाला वीडियो है आप सभी लोग देख लीजिए कि क्यों आपका नाम नहीं आया आपके अच्छे मार्क्स होने पर भी, ठीक है। तो ज़रूर से वीडियो देखिएगा और वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, ताकि जितना भी स्टूडेंट जिन्हें कन्फ्यूज़न हो रहा है कि सर हमारा नाम क्यों नहीं आया है, तो उन्हें पता चल जाए कि हमारा नाम क्यों नहीं आया है। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आप सभी को बता दूं गाइस, अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे, पहली बार चैनल पर विजिट किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए देखिए गाइस, यहाँ पर आप लोग देखिए Nanaji Deshmukh veterinary science university द्वारा आपका DAHET का पूरा जो है आपका काउंसलिंग करवाया जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये फर्स्ट में आपको दिख रहा होगा, ये फेज़ वन का कट ऑफ है, तो परेशान होने की बात ही नहीं है। आपका फर्स्ट राउंड में नहीं हुआ तो सेकंड राउंड में हो जाएगा। और सेकंड में आपको लिखा क्या आ रहा है, तो सेकंड में आपका अलॉटमेंट लेटर के लिए, तो अलॉटमेंट लेटर के लिए मैं पुनः आपको दूसरा वीडियो बनाऊंगा। ये तो कट ऑफ से रिलेटेड मैं आपको बता देता हूँ कि पूरी जानकारी क्या है। मैंने डाउनलोड करके रख लिया है अभी अपने पास, तो चलिएगा डाउनलोड लिस्ट मैं ऑन कर रहा हूँ आपके सामने। ये देखिए गाइस, मैंने डाउनलोड कर लिया है और आपको बता तुम बताऊँगा कि क्यों जो है आपका नाम नहीं आया है और इतना कम कट ऑफ जाने पर भी काफ़ी बच्चे जो है सिलेक्ट नहीं हुए। तो देखिए यहाँ पर जो है कैटेगरीज पहले देख लीजिए, ये तो ओपन कैटेगरीज है और एक फीमेल कैटेगरीज है, कहा कि यूआर वालों की। तो ये लोएस्ट कट ऑफ अगर आपके 20 मार्क्स हैं तो आपका सिलेक्शन हो चुका होगा फीमेल कैंडिडेट का। मेल कैंडिडेट का 26 पर सिलेक्शन हो चुका है। बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट, तो ओबीसी आपका फीमेल के लिए जो है आपका कितना है 27 है और आपका फीमेल के लिए आपका नाइनटीन है, ठीक है गाइज। उसके बाद देखिए आपका एससी और एसटी की बात कर लूँ, एससी जो है आपका ओपन कैटेगरी फीमेल के लिए 28 पर हो चुका है उनका सिलेक्शन, और 27 आपका क्या है गाइस आपके आ, मेल कैंडिडेट ओपन कैटेगरी मतलब मेल कैंडिडेट के लिए। बात करते हैं एसटी वाले को तो बहुत ही कम है गाइस, एसटी वाले स्टूडेंट फीमेल है तो आपका 17 नंबर पर, और आपका अगर ओपन कैटेगरी से जो मेल वाले कैंडिडेट हैं उनके 19 नंबर पर। उसके बाद आते हैं हम लोग यूआर वाले कैंडिडेट 20 नंबर पर आपका फीमेल कैंडिडेट और उसके बाद 28 नंबर पर आपका ओपन कैंडिडेट। अब यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा कि आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ है। तो गाइस ये कैटेगरी मायने रखता है आपका और आपकी जो रैंक मायने रखता है, ठीक है। दो वजह से आपका सिलेक्शन नहीं होता है। यहाँ पर एक तो फ्री सीट के लिए भी अलॉट आपका कट ऑफ यही रहेगा और पेमेंट सीट के लिए भी आपका कट ऑफ यही रहने वाला है।
तो आपकी जितने रैंक है, अब रैंक के अकॉर्डिंग कई कई सारे बच्चे जिनमें वेटनरी में एडमिशन ले लिया है और आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने वहाँ पर आया होगा आपको, जब आपने लॉगिन किया होगा आईडी, जब आपको अलॉटमेंट लेटर में नाम आया है, जब अलॉटमेंट लेटर आप लोग डाउनलोड करेंगे गाइस, तो वहाँ पर आपको जो वेरिफिकेशन है, तो वेरिफिकेशन जो वहाँ पर लिखा होगा आपको कि आपको वेरिफिकेशन करने कहाँ जाना है, तो वहीं पर आपको वेरिफिकेशन करवाने जाना है, डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन करवाना है और उसके बाद आपको क्या करना है, एडमिशन करवाना है और एडमिशन का अमाउंट वहाँ पर ही आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। और डॉक्यूमेंट का वीडियो मैंने पहले बना चुका है आपके लिए, ज़रूर से आप लोग देख लीजिएगा आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट की आवश्यकता है। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट अपडेट के साथ, और नेक्स्ट वाला भी कट आएगा तो आपको जिन साथियों का नाम नहीं आया है सेकंड लिस्ट में फिर से ट्राई करेंगे हम लोग, और सेकंड लिस्ट में फिर आपका श्योरली नाम आ ही जाएगा। अब इतना कम कट ऑफ गया है, इसका मतलब जो है ज़्यादा मार्क्स तो किसी के आए नहीं है, इसलिए इतना लोवेस्ट कट ऑफ आया है। चलिए जय हिंद गाइस, नमस्ते।